हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, बिहार एसएससी की तरफ से जो सेकंड इंटरमीडिएट स्तरीय जो परीक्षा आपका होने वाला था उसका डेट एक्सटेंड होगा अभी, यानी कि एग्जाम का डेट अभी आपको नहीं मिलने वाला है, ये कंफर्म हो गया है। क्योंकि अभी आप लोग को जो नोटिफिकेशन दिया गया था परसों, उसमें बोला गया था कि देखिए आज 18 तारीख है, 18 फरवरी से लेकर आप 18 मार्च तक आपको एक बार फिर से एडिट करने का मौका दिया जा रहा है। उसके पीछे क्या कारण है, मैं थोड़ा एक बार फिर से आपको नोटिफिकेशन पर लेकर चलता हूं। यहाँ पे बातों को समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए, 15 जनवरी के द्वारा जो है आपको विज्ञप्ति संख्या निकाला गया और दूसरे इंटरमीडिएट स्तरीय जो परीक्षा को लेकर ऑनलाइन आवेदन आपसे लिया जा रहा था। और यहाँ पर देखिएगा, इनमें त्रुटियों के सुधार और आरक्षण, शैक्षणिक, तकनीकी और वांछनीय योग्यता, ये चारों चीजें आपसे मांगी जा रही हैं। आरक्षण के लिए जो भी छात्र, जैसे मान लीजिए कि कोई ओबीसी में है, तो कोई ओबीसी में है तो ईबीसी है या बीसी टू है, उसका जो भी आपका सर्टिफिकेट है वो आपको लगेगा, पहला चीज तो ध्यान रखिएगा। और जो बीसी कैटेगरी में है उनको एनसीएल वाला सर्टिफिकेट अपलोड करना, ये भी ध्यान रखिएगा। वहीं पे जो एससी एसटी कैटेगरी का छात्र है वो अपना क्या है तो जातीय प्रमाण पत्र यहाँ पे अपलोड करेगा। जो जनरल कैटेगरी का छात्र है वो अपना ईडब्ल्यूएस कैटेगरी अगर आता है तो उसका सर्टिफिकेट डाउनलोड करे, अपलोड करेगा। ये तो हो गई आपके आरक्षण को लेकर। शैक्षणिक यानी कि देखिए यहाँ पर न्यूनतम शैक्षणिक मांगा गया है आपका ट्वेल्थ पास, तो ट्वेल्थ पास है तो ठीक है, यहाँ पे आप इसका सर्टिफिकेट अपलोड कीजिएगा। देखिए बहुत सारे छात्र क्या हुए हैं कि इस बार अभी एग्जाम दिए हैं, कौन से छात्र जो कि नए वाले इस सेशन के, वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके पीछे क्या कारण है, ये फॉर्म भरवाया नहीं जा रहा, ये एडिट करने का आपको मौका दिया जा रहा है। और अभी तक बता दें कि लगभग 25 लाख से ज्यादा छात्रों ने इसको आवेदन कर रखा है, ठीक है। तो वही छात्र आवेदन कर सकेगा जो छात्र ट्वेल्थ पास था। तकनीकी, तकनीकी योग्यता यानी कि वैसे, अ, डॉक्यूमेंट्स जो कि कंप्यूटर से रिलेटेड, आप में आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे पोस्ट है यहाँ पे जो कि कंप्यूटर से रिलेटेड जो है सीटों का संख्या यहाँ पे दिया गया है, तो तकनीकी उसमें जो रिलेटेड, अ, आपका सर्टिफिकेट है वो मांगा गया है। वांछनीय योग्यता क्या होती है? वांछनीय योग्यता जैसे कि मान लीजिए कि आपका सिलेक्शन हो गया डेटा एंट्री ऑपरेटर के पोस्ट पर, सपोज मान लीजिए, तो इसमें अगर आप लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है, अब ट्रेनिंग के दौरान जो आपका तकनीकी योग्यता है उसमें आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। तो मान लीजिए कि आपको एक ट्रेनिंग प्रोवाइड किया गया वहां पे ज्वाइनिंग के बाद, तो वो ट्रेनिंग में आपको जो है जो सर्टिफिकेट मिलेगा तो वो हो जाता है आपका वांछनीय योग्यता। तो वांछनीय योग्यता या फिर पहले से आप कहीं ट्रेंड है, है ना, तो वो भी वांछनीय योग्यता, तो वो चीजें यहाँ पे लगानी है आप लोगों को। तो ये तो चीजें हो गई यहाँ पे योग्यता संबंधी तथा अन्य सभी प्रमाण पत्रों के मूल प्रति स्कैन कॉपी। अब देखिएगा यहाँ पे लिखा गया है साफ साफ, मूल प्रति का स्कैन कॉपी, यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपके इन सब के हैं, तो इसका स्कैन कॉपी कीजिए, इसका पीडीएफ बनाइए और आयोग की वेबसाइट पर अपलोड कर दीजिए। ये 18 जनवरी से 18 फरवरी के बीच तक आपको समय दिया गया था। क्योंकि देखिए फॉर्म भरवाया गया एक महीना, फिर एडिट करवाया गया एक महीना, अब फिर से अभी आपको एक और डेट एक्सटेंड हुआ है, जैसे कि मैंने बताया है और आपको करके भी बताऊंगा यहाँ पे क्या करना है आपको। मान लीजिए कि कुछ ऐसे भी आप लोग के सवाल आ रहे थे जो कि परेशानियां हो रही थी कि कतिपय अभ्यर्थी द्वारा गलत प्रमाण पत्र अपलोड हो गया है। कैसे गलत हो गया है, ध्यान सुन लीजिएगा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि एस सी एस टी से हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि बी सी ई बी सी से हैं, ठीक है। ये तो अपना जो है जाति प्रमाण पत्र इनको नहीं लगाना था, इनको एनसीएल लगाना था, लेकिन इन्होंने अपना जाति प्रमाण पत्र डाल दिया है। एस सी एस टी वाले तो कैटेगरी जो छात्र थे, यहाँ पे इन्होंने क्या किया है कि जाति की जगह पे अपना निवास वाला यानी कि रेसिडेंशियल ही लगा दिया है। तो रेसिडेंशियल नहीं लगाना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लिस्ट पाया गया है आयोग के द्वारा जो बता रही है जा रहा है बात कि उसमें निवास प्रमाण पत्र अपलोड कर दिया है इन लोगों ने। तो नहीं, वो नहीं करना है आप लोग, अपना जातीय प्रमाण पत्र अपलोड करना है, ये ध्यान रखिए आप लोग। अच्छा, और क्या बात है यहाँ पे, तो प्रमाण पत्र अपलोड हो जाने, गलत अपलोड हो जाने, है ना, गलत प्रमाण पत्र अपलोड हो जाने के परिप्रेक्ष्य में आयोग कार्यालय में अभियोजन समर्पित करने के करते हेतु प्रमाण पत्र अपलोड करने हेतु पुनः एक अवसर प्रदान किया जाने का अनुरोध किया गया। इन छात्रों ने अनुरोध किया कि सर हमसे गलती हो गई, लेकिन ये गलती का ही तो सुधार करने के लिए समय दिया गया था। क्योंकि देखिए ये मामला क्या है ये आप भी नहीं समझ पा रहे हैं, ये तो गलती सुधार करने का ही मौका दिया गया था ना, 18 फरवरी को एडिट करने का मौका, तो इसमें भी गलती कर दी है लोग। ऐसा तो मतलब अगर देखा जाए तो ये बहुत रेयर केस में ऐसा होता है कि इतना एक एक महीना दो दो महीना आप लोग को फॉर्म एडिट करने का मौका कहीं दिया जाता है। ध्यान से समझिएगा, मैं चीजों को कंक्लूड भी करूंगा। साथ ही कतिपय अभ्यर्थी के द्वारा पासवर्ड भूलने, बहुत सारे लोग क्या है कि अब देखिए समय जब वैकेंसी निकलती है तुरंत नहीं कराया जाता है, तो उसके बाद ये सब समस्याएं खड़ी होती हैं। देखिए तो उसी समस्या का एक पहला कारण कि कतिपय अभ्यर्थियों के द्वारा पासवर्ड भूलने यानी कि फॉरवर्ड पासवर्ड की स्थिति में नया पासवर्ड या ओटीपी जनरेट होता है, जैसे कि नया पासवर्ड के लिए सिर्फ ईमेल पर भेजे जाने का प्रावधान को ईमेल के अतिरिक्त रजिस्टर मोबाइल नंबर पर भेजने का अनुरोध किया गया। मतलब कि बहुत सारे लोग क्या है कि उनका अपना ईमेल आईडी का एड्रेस भी भूल गए हैं, ईमेल आईडी का पासवर्ड भी भूल गए हैं, जिस ईमेल आईडी पर उनको ओटीपी भेजा जा रहा था। तो ये तो भाई बहुत मतलब बचकाना, मतलब अगर देखा जाए तो ये कारण बताया गया है। वैसे तो यहाँ पे मैं इस चीज़ का मतलब अगर देखूँ तो आ, मैं इसको पुष्टि नहीं करता हूँ, है ना, ये गलत चीज़ें हैं। ना तो कोई छात्र अपना जो है पासवर्ड भूलेगा, चूंकि अगर वो पढ़ने वाला छात्र होगा तो, नहीं तो उसको अपना ईमेल आईडी का एड्रेस तो एटलीस्ट पता होगा, आईडी का पासवर्ड पता ही होगा। तो ये सब चीज़ें एक बहाने हैं। तो ये यहाँ पर इसी के कारण जो बताया इन लोगों ने कि हम लोग इन कारणों से क्या किए हैं कि अभ्यर्थियों के अनुरोध पर और व्यापक हित में विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार तेईस इंटरमीडिएट एग्जाम जो होने वाला था प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों का पासवर्ड अभ्यर्थियों के रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के अतिरिक्त यानी कि ईमेल के अलावा मोबाइल नंबर पर भी उपलब्ध करा दिया है। तो अब आपके मोबाइल नंबर पर भी ओटीपी आने लग गया होगा। आज 18 तारीख है, देखिएगा, है ना, 18 फरवरी है और ये 18 मार्च तक होगा। नहीं आ रहा है तो भी क्या करना बता देते हैं। अभ्यर्थी उक्त दोनों ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, है ना, में से किसी एक के माध्यम से पासवर्ड भूलने यानी कि फॉरगेट पासवर्ड की स्थिति में नया पासवर्ड यानी कि न्यू पासवर्ड ओटीपी प्राप्त कर सकता है। साथ ही साथ आपको प्रमाण पत्र अपलोड करने के पुनः एक अंतिम अवसर यहाँ पे दिया जाता है और ये अवसर अब जो है अब आपको 18 फरवरी से 18 मार्च तक दिया जाता है, जिसमें आवेदन में त्रुटि का सुधार भी आप कर लीजिएगा। तो ये तो हो गया आपका पासवर्ड वाला भी सिस्टम यहाँ पे हो गया कि आप भूल गए हैं तो कोई बात नहीं, आपके mobile number, register mobile number जो डाले हैं उस पर भी आ जाएगा, ईमेल पे भी आ जाएगा, ठीक। उसके अलावा इसको एडिट करने का भी आपको मौका दे दिया इन लोगों ने कि 18 मार्च तक आप एडिट कीजिए। फॉर्म में अगर कोई त्रुटि आवेदन करने का होता है तो प्रमाण पत्रों के अपलोड करने का जो आप लोग गलती बता रहे हैं, बहुत सारे छात्र क्या हुआ ना कि जैसे कि सर्टिफिकेट भी अपलोड करवाया जा रहा था इस बीच में, है ना, जो कि एक महीना समय आपको दिया गया था, बोला गया कि भाई शुरुआत में क्या हुआ कि हम लोगों ने आपका सर्टिफिकेट नहीं लिया है, तो सर्टिफिकेट नहीं लिया है तो टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट, ये सारे सर्टिफिकेट बहुत लोगों ने यहाँ पे अपना अपलोड किया है और जाति प्रमाण पत्र वगैरह बहुत तरह तरह के जो है आपके सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो अब, अब आपको जो है ये क्या हुआ है कि लड़कों के द्वारा, छात्रों के द्वारा दसवीं के सर्टिफिकेट की जगह मार्कशीट डाल दिया, मार्कशीट की जगह सर्टिफिकेट डाल दिया है, तो उसको थोड़ा सा सुधार करने का यह अवसर फिर आपको दिया गया है 18 मार्च तक। तो अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि निर्धारित तिथि तक उक्त दोनों कार्य करना सुनिश्चित करें और ये सभी छात्र कर लीजिएगा जिसका इसका गलती हुआ, जिसका गलती नहीं हुआ है उन्होंने सही सही अपलोड कर दिया है वो ये दोबारा ये गलती नहीं करेंगे, क्योंकि ये बार बार जो अगर अपलोड करवाया जा रहा है, दिया जा रहा है मौका, इसमें वो छात्र भी गलती कर बैठेगा जो सही से अपना फॉर्म भर बैठा है। तो इस बार जो है आपको सभी को नहीं करना है, जिनको ये समस्याएं हुई हैं, आई हैं, उनके साथ ये दिक्कतें होंगी। इसके बाद समय सीमा का कोई विस्तार नहीं किया जाएगा। निर्धारित तिथि सभी प्रमाण पत्रों का मूल प्रति जो है स्कैन कॉपी पीडीएफ के रूप में कर लीजिएगा और वेबसाइट पर नहीं अपलोड करने पर उनका अभ्यर्थी रद्द कर दिया जाएगा। अगर नहीं किए हैं अभी तक तो भाई कर लीजिए अपलोड, ये जाके कर दीजिएगा। अपलोड तो सबको ही को करना है, ये ध्यान रखिएगा, अपलोड सबको ही को करना है, नहीं किए हैं तो भी कर दीजिएगा। समय देखिए बढ़ गया एक महीना आपको, और गलती किए हैं तो कर लीजिएगा, और नहीं किए हैं गलती तो और अपलोड सही सही कर दिए तो फिर छेड़छाड़ मत कीजिएगा। अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन की त्रुटियों में सुधार पर आरक्षण, शैक्षणिक, तकनीकी और वांछनीय योग्यता संबंधित अन्य सभी प्रमाण पत्रों का मूल प्रति स्कैन कॉपी के रूप में, पीडीएफ कॉपी के रूप में वेबसाइट पर अपलोड करने का प्रावधान मूल विज्ञापन का हिस्सा इसको समझा जाए और यह अंतिम कंडिका में जोड़ा जाएगा। अब देखिए आपको आना होगा इसके वेबसाइट पे।
ये आपको दिया है लिंक, ठीक। अब ये जो लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा कुछ ऐसा, ठीक है। मैं एक नॉर्मल ही बता दे रहा हूँ चीज़ों को, आप लोग समझ लीजिएगा। अगर आप अपना फॉरगेट रजिस्ट्रेशन या पासवर्ड भूल गए हो तो ये दो ऑप्शन दिए गए हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर फॉरगेट यहाँ पे और फॉरगेट यहाँ पे। अगर आपने अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड नहीं भूले हैं तो, तो लॉगिन करके सारा चीज़ चेक कर लीजिएगा। अभी 18 मार्च तक डेट हो गया है, एज पर द नोटिफिकेशन यहाँ पे एक्सटेंड किया गया है डेट को, ठीक है। तो जो भी इसको एक्सटेंड समझा जाए और इस एग्जाम के लिए अंतिम यह मौका होगा, ठीक है। अब मान लीजिए कि आपने अपना पासवर्ड भूल गए हैं या अपने जो भी है तो उसको क्लिक कीजिएगा इस सेक्शन पे। आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, मोबाइल नंबर भी डालना है, ठीक। अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालिएगा। एसएमएस जो है किस पे मंगवाना चाहते हैं तो आप एसएमएस पे कीजिएगा, है ना। ये जो ईमेल मंगवाना चाहते हैं तो ईमेल पे कीजिएगा, कोई एक क्लिक कीजिएगा और ये जो कैप्चा यहाँ पे डाल के सबमिट कर दीजिएगा। जैसे ही सबमिट कीजिएगा आपके रजिस्टर मोबाइल पे, जो मोबाइल नंबर आपने फॉर्म भरते समय डाला था उसी मोबाइल नंबर पे आपका ओ टी आर आएगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन पासवर्ड जो है, है ना, ओ टी पी सॉरी आपका वन टाइम पासवर्ड जो है वो आएगा। फिर उसको जो है आप यहाँ पे क्या करेंगे, सबमिट करेंगे डाल के और रीसेट पासवर्ड कर लीजिएगा जाकर, जैसे ओपन होगा, या फिर नया पासवर्ड क्रिएट कर लीजिएगा। तो ये एक मौका है आपको यहाँ पे ये सब करने का। अगर आप जो है यहाँ पे मान लीजिए कि अपना रजिस्ट्रेशन नंबर ही भूल गए तो फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक कीजिएगा, email ID, mobile number, date of birth डालिएगा और इस कैप्चे को डालिएगा, तो आपको जैसे ही मोबाइल नंबर पर और ईमेल पे दोनों पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भेज दिया जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर भी पता चल गया आपको, पासवर्ड भी पता चल गया, तो आप कोई समस्या आई थिंक आपको नहीं होगी। तो यही आपको काम करना है सिर्फ यहाँ पे। और जो डॉक्यूमेंट अभी तक आप लोगों ने अपलोड नहीं किया है तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको लॉगिन करना होगा, ठीक। लॉगिन कर लीजिएगा, लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड डालिएगा, इस कैप्चे को यहाँ डालिएगा, लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपका जो पेज ओपन हो जाएगा, आपका सारा रजिस्ट्रेशन वाला पार्ट दिखेगा, है ना, आपको पीडीएफ वाला भी पार्ट दिखेगा और आपका जो है अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है वो भी दिखेगा, ठीक है। तो हो गया है तो ठीक है, गलत हुआ है तो उसको सब डिलीट करके वहाँ से नया अपलोड कर देना है। बस एक छोटा सा ये अपडेट था जो कि हमने आप तक साझा किया है। और अगर कुछ नहीं समझ में आया होगा तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, मैं इसका एडिट करके भी फॉर्म बता दूंगा अगले वीडियो में। और दूसरी चीज़, इसका एग्जामिनेशन डेट छात्र पूछ रहे थे कि कब तक होगा, तो ये मोस्ट प्रोबेबली अब ये जो एग्ज़ाम है ये मई में या मिड जून तक जाने की संभावना है जो इसका एग्ज़ाम होगा, क्योंकि अभी पूरा मार्च गया, अप्रैल में इलेक्शंस हैं और फिर इसका एग्ज़ाम मई या मिड जून तक होने की संभावना है। तो तैयारी अच्छे से कीजिए। हमने अपने एप्लीकेशन पे इसके लिए मॉक टेस्ट भी डाल रखा है, मॉक टेस्ट दीजिए, या फिर आपको 11 बजे डेली Telegram पर फ्री मॉक टेस्ट मिल रहा है, जो कि इंटरमीडिएट एग्जाम को लेकर और बिहार सिपाही को लेकर कराया जा रहा है मॉक टेस्ट जीके जीएस सेक्शन का। तो आप वहां से पढ़िए और स्टार्ट कीजिए अपनी तैयारी को, बेहतर बनाइए, बेहतर से बेहतरीन बनिए। जय हिंद।